Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं तनु भारद्वाज। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब स्वस्थ होंगे। आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल वीडियो होने वाली है उन सभी लेडीज़ के लिए जिनके premature बच्चे हैं। कहते हैं 37 वीक से पहले जो भी बच्चा पैदा होता है उसे premature बच्चे की कैटेगरी में रखा जाता है। मेरा बच्चा जिसका नाम सिद्धांत है वो 34 वीक में पैदा हो गया था और जब वो पैदा हुआ था तो उसका बर्थ वेट 1700 ग्राम था। जो लोग मेरे साथ इंस्टाग्राम पे जुड़े हुए हैं वो देखते हैं जब से मैं बच्चे के साथ रील बना रही हूँ, जो मैंने बच्चे के साथ पहली रील बनाई थी और अब जो मैं रील बना रही हूँ, जो फ्लो बाय फ्लो चल रही है रील, उसमें बच्चे की ग्रोथ साफ नज़र आ रही है। तो जो लोग मेरे साथ इंस्टाग्राम पे जुड़े हुए हैं या जो मेरी वीडियोस देखते हैं या जो लोग मुझे पर्सनली जानते हैं, ठीक है, वो मैसेज करते हैं या फिर कुछ मेरे पास डीएम्स आते हैं, कुछ कमेंट्स आते हैं कि मैम आपने ऐसे क्या किया कि आपके बच्चे की ग्रोथ बहुत अच्छी हुई है और हमारा बच्चा premature है, किसी का 1200 ग्राम, किसी का 1500, किसी का 1900 ग्राम। तो वो मेरे से एडवाइस पूछते हैं कि मैम प्लीज़ कुछ टिप्स दीजिए ताकि आपके बच्चे की तरह हमारे बच्चे की ग्रोथ अच्छी हो। तो आज मैं उन सभी बातों को कवर करने वाली हूँ जो मैंने अपने बच्चे के साथ फॉलो किया है और जिसके बाद मेरे बच्चे की ग्रोथ बहुत अच्छी हुई है। तो baby जब मेरा बहुत छोटा था, premature Baby था, तो उसको मेरे को लेने में भी शुरुआत में डर लगता था कि मुझे ऐसा लगता था एज अ न्यू मॉम, कोई भी नई मॉम होगी उसको बच्चे को संभालने में डर लगता है, ठीक है। मुझे भी लगता था, मुझे ऐसा लगता था कि हाय मैं बच्चे को, छोटा सा बच्चा है, हाथ में लूँ मेरे हाथ से गिर ना जाए, छूट ना जाए, क्या मैं इसकी केयर कर पाऊंगी। बट मैंने अपने आप को अंदर से स्ट्रॉन्ग किया, नहीं तू कर सकती है, तुझे बच्चे की केयर करनी पड़ेगी। तो सबसे पहले ये मैंने अपने अंदर घुसाया कि नहीं नहीं तुझे करना है, करना है, क्योंकि बच्चा बहुत ही छोटा और मतलब उसके पैरों पे इतनी ज़्यादा झुर्रियाँ पड़ी हुई थी, कोहनी के पास झुर्रियाँ पड़ी हुई थी, आईब्रोज ऊंची करता था, माथे पे इतनी सारी झुर्रियाँ पड़ जाती थी, क्योंकि उसकी स्किन ना फैट था ही नहीं उसके अंदर, बिल्कुल पतला दुबला सा बच्चा था। तो मुझे उसको देख के ऐसा लगता था हाय मेरा बच्चा नॉर्मल बच्चों की तरह कैसे होगा, क्योंकि मेरे साथ जो बच्चे पैदा हुए थे हॉस्पिटल में, उनके नाइन्थ मंथ में पैदा हुए थे, उनके सामने तो कि बिल्कुल चूहा सा लगता था। तो उनको देख के मुझे ऐसा लगता था यार मुझे भी अपना baby, मेरा काश मेरा भी ऐसा होता। तो वो बस अंदर से वो पॉजिटिविटी करते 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 मैंने सबसे पहले शुरुआत में अपने आप को पहले पॉजिटिव किया कि कोई बात नहीं, बच्चे की ग्रोथ होगी, होगी, स्लो होगी, तेज होगी, बट ग्रोथ ज़रूर होगी। तो सबसे पहले अपने माइंड में ये थोड़े सा है ना, कहते हैं संयम रखो, बच्चे की ग्रोथ सबकी होगी, premature बच्चा अच्छे से ग्रोथ करेगा। उसके लिए आपको बस कुछ टिप्स फॉलो करने होंगे जो मैंने किया। सबसे पहले बच्चे को माँ का दूध ज़रूर पिलाएं। जब बच्चा छोटा होता है ना तो सोता बहुत ज़्यादा है, मेरा बच्चा भी सोता था। तो कहते हैं कि है जो premature बेबीज़ होते हैं उनको हर दो-दो घंटे में फीड कराना ज़रूरी है। बट मुझे ऐसा लगता था कि यार बच्चा तो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है, तो बच्चे को ना मैं बीच-बीच में ना उठा उठा के भी दूध पिलाती थी, जैसे एक डेढ़ घंटे बाद ही। तो मेरा सी सेक्शन से baby हुआ है, बट ये है कि रात को भी नींद नहीं आनी, हर दो घंटे बाद मैंने अलार्म सेट कर रखा था अपने फ़ोन में कि नहीं नहीं मुझे बच्चे को दूध पिलाना है, बच्चे को दूध पिलाना है। तो हर दो दो घंटे में मैंने बच्चे को दूध पिलाया। कई बार तो होता था कि दो घंटे होने से पहले मैं दूध पिलाने लग जाती थी। बच्चा सोता बहुत ज़्यादा था। जो premature बच्चे होते हैं या जो नॉर्मल बच्चे भी होते हैं, छोटे बच्चे जो होते हैं दो से तीन महीने के, मतलब तीन महीने तक बच्चे बहुत ज़्यादा सोते हैं। मेरा बच्चा भी बहुत सोता था, ठीक है। तो मैं कभी उसके पैर पे ऐसे गुदगुदी कर दी, कभी कान के पीछे गुदगुदी कर दी, कभी गर्दन पे ऐसे ऐसे खुजला सा दिया, तो वह ऐसे झटक सा जाता था कि यार ये क्या हो रहा है। फिर उसी टाइम मैं उसको फीडिंग कराना चालू कर देती थी। तो मैंने उसको breastfeeding शुरुआत में खूब कराई है। अभी मैं breastfeeding उतनी नहीं करा पा रही हूँ क्योंकि मेरा मिल्क जो ना नहीं इतना आ पा रहा, जिस वजह से उसकी पेट भरे। तो अभी मैं फॉर्मूला मिल्क भी देती हूँ, बट मैं breastfeeding भी कराती हूँ। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आप breastfeeding पे ध्यान रखें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को दूध पिलाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पिलाएंगे तो बच्चे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। और जो मेरा दूसरा पॉइंट है उसमें ये है कि आपको baby की मालिश पे पूरा ध्यान रखना है। मैं सुबह बच्चे की मालिश करती थी, रात को उसको सुलाने से पहले मालिश करती थी, दिन में और शाम को पूरे दिन में उसकी चार बार मालिश मैं कर देती थी। सुबह और रात को तो प्रॉपर कपड़े उतार के मालिश करती थी। दोपहर को और शाम को जैसे मान लो उसने निक्कर डाल रखी है तो पैरों को ही रगड़ दिया, हाथों को ही रगड़ दिया, जो ओपन एरिया है उसका हाथ पैर ना उसको रगड़ दिया, पूरे कपड़े नहीं उतारे। बट सुबह और रात को मैं उसको प्रॉपर कपड़े उतार के मालिश करके आधा घंटा उसके बाद उसको कवर करती थी, उसको कपड़े पहनाती थी। तो आप इस चीज़ को फॉलो कीजिए। जैसे आपको लगे कि बच्चा अभी फ्री है, कोई मतलब कोई छेड़ नहीं रहा उसको, हाथ थोड़ा हाथ में तेल लीजिए और उसको रगड़ना चालू कर दीजिए। यकीन मानिए उससे अच्छी ग्रोथ होगी। तो मैंने मालिश खूब करी है बच्चे की, आप भी कीजिए, आपके बच्चे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी होगी। तीसरी चीज़ जो मैंने फॉलो की है वो मैंने किया है के एम सी। के एम सी की फुल फॉर्म होती है कंगारू मदर केयर। जैसे कंगारू अपने बच्चे को अपने पेट की थैली में ही रखता है और अपनी बॉडी का टच उसको मिलता ही रहता है अपनी माँ का, तो इसी तरीके से जो premature बच्चे होते हैं, नर्सरी में कहा था मुझे कि जितना आप के एम सी करोगे बच्चे की ग्रोथ उतनी अच्छी होगी। तो के एम सी कैसे करते हैं? के एम, के एम सी में आपको बॉडी से बॉडी टच करानी होती है, मतलब आपको अंदर कुछ नहीं डालना होता, ऊपर से कोई ढीली टी शर्ट या कोई कुर्ती डाल लो, बच्चे के भी कपड़े उतार के अपनी छाती से चिपका लो, ठीक है। के एम सी कोई भी कर सकता है, ये नहीं कि माँ को ही करना है।
दादी कर सकती है, उसके पापा कर सकते हैं, दादू कर सकते हैं, उसका छोटा भाई कर सकता है, बड़ा भाई कर सकता है, कोई भी कर सकता है, ठीक है। केएमसी करना ज़रूरी है। आप देखेंगे केएमसी में जैसे हर महीने आपके बच्चे का एक किलो वज़न या दो किलो वज़न बढ़ता है, केएमसी करने से आपके बच्चे का महीने में कम से कम ढाई किलो वज़न बढ़ जाएगा। तो आप ये चीज़ ज़रूर फॉलो कीजिए और आपके बच्चे के जो premature बच्चे हैं ना, वो बहुत अच्छे से ग्रोथ करेंगे। फोर्थ चीज़ बहुत कॉमन है, बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, जब भी आप बच्चे की मालिश करें ना, तो उसके हाथ इस तरीके से, पैर इस तरीके से करना ज़रूरी है। उससे बच्चे के है ना हाथ पैरों की एक्सरसाइज होगी, मसल्स डेवलप होंगे उसके। तो आप सिर्फ ये नहीं कि हाथ पैरों को रगड़ दिया और हो गई मालिश, उसको एक्सरसाइज भी करानी है हल्के हाथों से, ज़ोर ज़ोर के नहीं करना है, क्योंकि छोटा बच्चा है, बहुत नाजुक बच्चा है, तो नाजुक हाथों से ही उसकी मालिश करनी है, उसकी एक्सरसाइज करानी है और उसकी ग्रोथ होते हुए खुद देखना है। premature बच्चे की ग्रोथ कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस इन छोटी-छोटी बातों को आप फॉलो कीजिए और आप अपने बच्चे की ग्रोथ होते हुए देखेंगे। और आप इन चार चीज़ों को फॉलो करेंगे और आप मुझे बताइए कि आपके बच्चे की ग्रोथ कैसे हो रही है। और अगर आपको फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है या premature Baby से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और आप मुझे डीएम कर सकते हैं और मैं आपको वहाँ पे जो भी आपकी क्वेरीज होंगी उसके आंसर ज़रूर दूंगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।